दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं 101 से लेकर के आगे के क्वेश्चन। इसका मतलब अभी तक 100 क्वेश्चन हमारे हो चुके हैं। MCQs का पूरा सीरीज चल रहा है, बहुत इंपॉर्टेंट है सारे के सारे सवाल। अभी तक नहीं देखे हैं, पुराने वीडियोस भी आप देखिएगा, आपको बहुत बेनिफिट मिलने वाले हैं। चलिए हम आज बात कर लेते हैं। यहाँ पर Microbiology का पहला सवाल आपको देखने को मिल रहा होगा सामने, the bacteria appears in Chinese letter pattern. तो इसमें आपको सवाल पूछा गया है मॉर्फोलॉजी से लेकर के, जो आप बैक्टीरिया पढ़ते हैं बैक्टीरियोलॉजी में, Microbiology के अंदर, तो उसमें आपको मॉर्फोलॉजी पढ़ने के लिए मिल जाता है। तो उसमें आप देखते हैं कि जो भी स्पेसिफिक कोई सा भी बैक्टीरिया हो तो उसकी मॉर्फोलॉजी क्या है, देखने में वो किस तरीके से दिखाई देता है, उसके अकॉर्डिंग एक टर्म इस्तेमाल किया जाता है उसके लिए कि हाँ भाई ये इस तरीके से इसको आप एक आइडेंटिफिकेशन दे देते हैं कि इस तरीके से आपको दिखाई देता है। तो हर एक बैक्टीरिया का एक अपना अपना आइडेंटिफिकेशन होता है मॉर्फोलॉजी में, ठीक है। तो उसी से रिलेटेड सवाल है यहाँ पर। तो ऑप्शन यहाँ पर दिए हैं बहुत सारे। हम चाइनीज लेटर पैटर्न की बात कर लेते हैं। सबसे पहले तो आपको हम आंसर बता देते हैं, आप आंसर भी कर सकते हैं अगर किसी को पता है तो ए बी सी डी जो भी आपका आंसर है इसमें से आप बता सकते हैं अगर आपको आंसर मालूम है तो, ठीक है। आप आंसर भी करते जाइए, जैसे जैसे आपको आंसर पता चलता जाता है तो अच्छा भी लगेगा कि आपको कितना आता है, वो भी आपका प्रैक्टिस हो जाएगा। बाकी हम एक्सप्लेन कर ही रहे हैं। तो सबसे पहले देख लेते हैं इसमें चाइनीज लेटर पैटर्न कौन सा दिखाई इसमें आपको देता है। तो सबसे यहाँ पर करेक्ट ऑप्शन जो है आपका सी नंबर है, कॉर्नी बैक्टीरियम, ठीक है। तो कॉर्नी बैक्टीरियम जो है आपका ग्राम पॉजिटिव बेसिलाई है, ठीक है। तो ये ग्राम पॉजिटिव बेसिलाई है आपका, और ये क्लब शेप में दिखाई देता है। कैसे? क्लब शेप में, ठीक है। तो कॉर्नी का मतलब ही क्लब होता है, तो ये क्लब शेप में आपको दिखाई देता है। इतना समझ में आया। इसके अलावा इसको अब हम चाइनीज लेटर पैटर्न क्यों बोलते हैं, क्योंकि इसका जो है आपका ये आ, जो बेसिलाई होता है यूजुअली आपका एंगुलर फैशन में दिखाई देता है, ठीक है, जो कि लेटर आपका वी और एल, ठीक है। तो इस तरीके से, तो इसलिए इसका आ, हम क्या बोलते हैं इसको, चाइनीज लेटर या फिर क्यूनिफॉर्म अरेंजमेंट, ठीक है। तो वो भी आप याद रखिएगा, चाइनीज लेटर यहाँ पर दिया हुआ है, इसके अलावा क्या है, क्यूनिफॉर्म, ठीक है, अरेंजमेंट। तो ये भी इसको जो है आ, कहा जाता है। तो ये आप याद रखिएगा, एग्जाम में अगर दूसरे चीज़ से पूछा गया तो वो भी आपको पता होना चाहिए, ठीक है। इसके अलावा हम देख लेते हैं, अब करेक्ट ऑप्शन आपको मालूम चल गया। अब हम बात कर लेते हैं इसमें बाकी के ऑप्शन के बारे में। तो यहाँ पर जैसे कि साल्मोनेला दिया हुआ है, तो साल्मोनेला के बारे में आप सभी लोगों को पता है, ये नॉन स्पोर है, ठीक है, और ये रॉड शेप है। कैसा है? रॉड शेप, ठीक है। तो ये नॉन स्पोर है। इसके अलावा जो अगला ऑप्शन यहाँ पर दिया है स्ट्रेप्टोकोकस, तो स्ट्रेप्टोकोकस के बारे में आप लोगों ने पढ़ा है अच्छे से, ये आपका ग्राम पॉजिटिव कोकाई है, ठीक है। और ये अरेंज्ड इन चैन, चैन में जो है ये अरेंज्ड रहता है, जैसे चैन होता है ना उस तरीके से जो है ये अरेंज्ड रहता है आपका कौन सा, स्ट्रेप्टोकोकस, ठीक है। कॉर्नीबैक्टीरियम की बात हमने कर लिया है। उसके बाद जो है लास्ट हमारा डी वाला ऑप्शन जो है स्टेफाइलोकोकस, तो स्टेफाइलोकोकस ये आपका ग्रेप लाइक क्लस्टर, ये भी ग्राम पॉजिटिव कोकाई है, कौन सा है ये भी ग्राम पॉजिटिव कोकाई, और ये ग्रेप लाइक स्ट्रक्चर अंगूर की तरह, ठीक है, गुच्छों में ये दिखाई देता है। तो इस तरीके से ये भी आता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, स्टेफाइलोकोकस से भी पूछता है कि ग्रेप लाइक क्लस्टर कौन सा दिखाई देता है, तो आपको ये पता होना चाहिए, ठीक है, स्टेफाइलोकोकस। तो बहुत सारे क्वेश्चन एक ही क्वेश्चन से हमने देख लिए हैं, तो ये चीज़ें आप याद रखिएगा। और चलिए हम अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका 102, यहाँ पर दिया है the nuclear stain in Pap staining. ये साइटोलॉजी का क्वेश्चन है, आप cytopathology जब आप पढ़ते हैं तो वहाँ पर पैप स्टेन आपको देखने को मिल जाता है। तो सबसे पहला तो यहाँ पर एक सवाल यही है कि पैप स्टेनिंग का फुल फॉर्म भी पूछता है। तो पैप स्टेन का फुल फॉर्म आप सभी लोगों को पता होगा, पेपिनोकोलो स्टेन भी इसको बोलते हैं, ठीक है। तो ये आप याद रखिएगा, पेपिनोकोलो स्टेन। तो कई बार इसका फुल फॉर्म भी पूछ लेता है, सर्वाइकल साइटोलॉजी में ये आता है, तो इसलिए आप इसको याद रखिएगा। तो पैप स्टेन का पूरा प्रोसीजर मेरा कंप्लीट प्रैक्टिकल video मेरे मेन चैनल पर बना हुआ है, लैब टेक्नोलॉजिस्ट दिनेश पर, वहाँ पर जाकर के आप देख सकते हैं, आपको कंप्लीट प्रैक्टिकल video आपको देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ ज़्यादा कुछ बात करने का है नहीं ऑप्शन में। तो जो न्यूक्लियर स्टेन होता है, दो तरीके के स्टेन होते हैं, एक न्यूक्लियर स्टेन होता है, किसी भी चीज़ में आप देखेंगे तो एक न्यूक्लियस को स्टेन करता है और एक साइटोप्लाज्म को, ठीक है, दो ही चीज़ें होते हैं। तो न्यूक्लियर जो न्यूक्लियस को स्टेन करते हैं तो ब्लू कलर जो आपको देखने को मिलता है, तो जैसे कि आपका हेमेटॉक्सिलिन है, तो यहाँ पर आपका करेक्ट ऑप्शन भी आपका न्यूक्लियर स्टेन में कौन सा आ जाएगा, हेमेटॉक्सिलिन, ठीक है। तो आप हेमेटॉक्सिलिन स्टेन करते हैं, आप कंफ्यूजन मत हो जाइएगा कि मेथाइलिन ब्लू है करके, ठीक है। तो आपके पैप स्टेन में मेथाइलिन ब्लू यहाँ पर नहीं आएगा, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पर मेथाइल वॉयलेट भी दिया हुआ है, उसके बाद इओसिन भी दिया है। बाकी जो साइटोप्लाज्मिक स्टेन होते हैं आपके दो स्टेन वहाँ पर देखने को मिल जाते हैं, एक होता है ऑरेंज जी, ठीक है, और एक होता है इओसिन एज्योर, नाम सुना होगा आप लोगों ने, ठीक है। तो इस तरीके से ये हो जाते हैं, करेक्ट। तो आपको समझ में आ गया होगा कि इसका आपका पैप स्टेन का करेक्ट ऑप्शन आपका कौन सा हो जाएगा, न्यूक्लियर स्टेन में हेमेटॉक्सिलिन, मतलब ए नंबर का ऑप्शन जो है इसमें करेक्ट है। चलिए हम अगले चलते हैं अगले सवाल की तरफ। यहाँ पर 103, अब यहाँ पर साइंटिस्ट को लेकर के सवाल पूछा है फिर से, ठीक है। तो आ, पहले भी हम कर चुके हैं बहुत बार इस ये सवाल जो है आते हैं साइंटिस्ट को लेकर कि भाई उनने कौन सा डिस्कवर किया है, किस चीज़ का डिस्कवर्ड या किस चीज़ के लिए नाम से जाना जाता है। तो यहाँ पर 103 यहाँ पर दिखाई दे रहा होगा, साइंटिस्ट डिस्कवर्ड वायरस। अब यहाँ पर एक एक साइंटिस्ट के बारे में हम बात कर लेते हैं, आप आंसर बता सकते हैं अगर किसी को पता है तो, ठीक है। सबसे पहले यहाँ पर दिया हुआ है अलेक्जेंडर फ्लेमिंग, ये तो आप छोटे क्लास में रहे होंगे तब से आप पढ़ते आ रहे हैं कि भाई पेनिसिलिन बहुत फेमस चीज़ है, ठीक है। तो इसकी खोज इन्होंने किया था। इसके अलावा यहाँ पर जेसी बोस दिया है, जगदीश चंद्र बोस, तो ये जो है आपके प्लांट फिजियोलॉजिस्ट कहलाते हैं, ठीक है।
इसके अलावा यहाँ पर जो है डायमित्री इवानोवस्की, ठीक है, जब आप इसके बारे में पढ़ेंगे तो ये साइंटिस्ट जो हैं इन्होंने खोज किया है किसका, वायरस का, ठीक है। तो आपका करेक्ट ऑप्शन आपको मिल गया, ठीक है। उसके बाद जो है हमारा डी वाला ऑप्शन दिया है लुईस पास्चर, इसके बारे में आप बहुत बार पढ़ चुके हैं और पढ़ भी रहे होंगे अभी Microbiology में, तो फादर ऑफ Microbiology के नाम से भी इसको जाना जाता है, ठीक है। चलिए हम अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, 104। तो वीडियो अगर आपको अच्छा लग रहा है, पसंद आ रहा है तो लाइक भी ज़रूर कर दीजिए साथ में, ताकि हमें भी मोटिवेशन मिलता है इससे। और आप कमेंट्स तो कर ही रहे हैं आंसर, इसके साथ साथ आ, आप डिस्क्रिप्शन पे लिंक पे जाएंगे तो बहुत सारे बुक्स के लिंक आपको मिल जाएंगे, आप वहाँ से परचेस कर सकते हैं, देख सकते हैं, ठीक है। चलिए अब हमारा 104 यहाँ पर दिया हुआ है, तो एग्जाम्पल ऑफ प्रोटोजोअन पैरासाइट। तो प्रोटोजोअन पैरासाइट आप आंख बंद करके यहाँ पर लगा सकते हैं, जो फेमस आपका प्रोटोजोआ पैरासाइट जो यहाँ पर है प्लाज्मोडियम, ठीक है। तो करेक्ट ऑप्शन आपका कौन सा हो जाएगा, प्लाज्मोडियम। तो प्लाज्मोडियम जो मलेरिया आप पढ़ते हैं, इसके चार species Plasmodium vivax, falciparum, ovale और मलेरिया, ठीक है। तो आपके प्रोटोजोन। बाकी जो आप टीनिया स्पीसीज पढ़ते हैं ये सिस्टोड में पढ़ते हैं आप। इसके अलावा जो एस्केरिस है ये आपके नेमेटोड्स में, और एंट्रोबियस है तो ये भी इंटेस्टाइनल नेमेटोड्स है। जब आप पैरासाइट पढ़ेंगे तो इसमें डिटेल आपको पैरासाइट पढ़ने को मिल जाएंगे। सारे इंपॉर्टेंट पैरासाइट हैं, इनके बारे में डिटेल आप ज़रूर पढ़िए, सबके बारे में क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। चलिए अगला जो हमारा सवाल है और यहाँ पर देखने को मिल रहा होगा आपका, ये सेल से सवाल है, ये भी आप अधिकतर बार पढ़ चुके हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है, फिर भी आप आंसर कर दीजिए। इसके अलावा बाकी चीज़ों के बारे में भी हम देख लेते हैं जो ऑप्शन यहाँ पर दिया है। तो 105 यहाँ पर the power house of cell पूछा है कि सेल का पावर हाउस क्या कहलाता है, तो ऑप्शन आपको पता ही है माइटोकॉन्ड्रिया है, आंसर भी आप लोगों को मालूम होगा पावर हाउस। उसके अलावा राइबोसोम का अगर हम बात करेंगे तो मेकिंग प्रोटीन, ठीक है, इनका फंक्शन आप लोगों को पता होना चाहिए, ठीक है, तो उसी से आपको सवाल बनते हैं। इसके अलावा मीजोसोम्स की अगर बात करें तो ये हेल्पिंग सेल वॉल फॉर्मेशन। इसके अलावा गोल्जी बॉडीज़ अगर है तो ये भी आपके helps in process and package proteins and lipid molecules, ठीक। तो इस तरीके से ये सभी के फंक्शन आपको पता होना चाहिए। सेल तो बेसिक स्ट्रक्चर है, फंक्शनल यूनिट, आपके जो भी बॉडी का जब फॉर्मेशन होता है तो एक मूलभूत इकाई के नाम से कोशिका को जानते हैं, तो उसके सारे कंपोजिशंस आपको अच्छे से पता होना चाहिए, क्या-क्या चीज़ उसके अंदर होते हैं, किसका क्या फंक्शन होता है, बहुत इंपॉर्टेंट है। कहीं से भी कोई सा भी सवाल कभी भी पूछ लिया जाता है, तो इसलिए आप उसके बारे में डिटेल तो आपका बेसिक है वो, उसके बारे में तो पता होना ही चाहिए, ठीक। तो इस तरीके से कुछ होते हैं हमारे, 105 तक हम पहुंच चुके हैं, आगे भी कंटिन्यू करेंगे। आपको ये MCQs कैसे लग रहे हैं आप हमें ज़रूर बताएं कमेंट्स करके, और आगे भी हम इसी तरीके से कंटिन्यू करेंगे। चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए, बेल आइकन दबा करके रखिए, हमारे मेन चैनल पर भी आइए और इंस्टाग्राम, फेसबुक, ट्विटर सब में फॉलो कर दीजिए। Thank you so much.